दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। आज की इस video में मैं रिव्यू करने वाला हूं oleanz 10 tablet के बारे में। दोस्तों इस टैबलेट में हमें बेसिक सॉल्ट के रूप में मिलता है ओलेंजापाइन। तो आइए जानते हैं ये टैबलेट किस काम में आती है, इसे आपको कैसे लेना होता है, क्या इस टैबलेट्स के Side Effects होते हैं, ये टैबलेट आपको मार्केट में कितने रुपए की मिलती है और इस टैबलेट को लेने से पहले आपको किन किन सावधानियों को ध्यान में रखना होता है, देने वाला हूं पूरी जानकारी आज की अपनी इस video में। तो बने रहो आप मेरी इस video के अंत तक। तो अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर इसी तरह से दवाइयों के बारे में सामान्य जानकारी दी जाती है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले इस दवा के पैकिंग के बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं video में कि ये कुछ इस तरह के स्ट्रिप में आपको टैबलेट मिलती है। बैक साइड से कुछ इस तरह की दिखाई देती है जिसमें आपको इसकी सारी डिटेल्स लिखी हुई मिल जाती हैं और फ्रंट साइड से इसकी जो स्ट्रिप है वो कुछ इस तरह की दिखाई देती है। इस स्ट्रिप में आपको 10 टैबलेट्स मिलती हैं और ये 10 टैबलेट्स आपको मार्केट में सभी तरह के टैक्स मिला करके 90 रुपीज़ यानी नब्बे रुपये की मिल जाती है। अगर हम बात करें इस टैबलेट के सेल्फ लाइफ की तो इसकी तीन साल की सेल्फ लाइफ होती है। यहाँ पर आप इसकी मैन्युफैक्चर डेट और एक्सपायरी डेट दोनों ही देख सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप जब भी कोई भी दवा मेडिकल स्टोर से परचेस करें तो वहीं पर आप उसकी मैन्युफैक्चर डेट और एक्सपायरी डेट देखना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आइए अब हम नज़र डाल लेते हैं इसमें मिलने वाले कॉम्पोजिशंस के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है each film coated tablet contains, इसमें आपको olanzapine 10 mg मिल जाता है। अगर हम बात करें इस टैबलेट के कलर की तो यहाँ पर आपको क्यूनोलाइन येलो डब्ल्यू एस मिलता है, टाइटेनियम डाइऑक्साइड I P. Doses की बात की जाए तो doses as directed by the physician, यानी इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से इसकी Dose जान लेनी है, उसके बाद ही आपको इसे लेना शुरू करना है। स्टोरेज वगैरह यहाँ पर दे रखी है, यानी रख रखाव इसको आप देख लीजिएगा। अगर हम बात करें इस दवा को बनाने वाली कंपनी की तो यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ manufactured in India by Sun Pharma Laboratory Limited, यानी सन फार्मा द्वारा इस दवा को इंडिया में बनाया जाता है। तो आइए अब हम जानते हैं कि जो ये हमारी oleanz 10 tablet है ये किस काम में आती है। तो दोस्तों जो हमारी ये oleanz 10 tablet है ये एक एंटीसाइकोटिक दवा है जिसका इस्तेमाल सीजोफ्रेनिया नामक समस्या में किया जाता है। अब सीजोफ्रेनिया क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बता दूं तो सीजोफ्रेनिया एक मानसिक विकार है जिसके परिणाम स्वरूप मति भ्रम या भ्रम हो सकता है और व्यक्ति की सोचने और व्यवहार करने की क्षमता पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है।
कहने का मतलब दोस्तों, सीजोफ्रेनिया एक मेंटल डिसऑर्डर है, यानी मानसिक विकार है, जिसमें व्यक्ति को या कह लें पेशेंट को मति भ्रम रहता है या भ्रम रहता है और व्यक्ति की जो सोचने और समझने, ठीक है, और व्यवहार करने की जो क्षमता होती है उस पर भी असर पड़ता है, जिसको हम सीजोफ्रेनिया बोलते हैं। और इसी सीजोफ्रेनिया की समस्या में इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा मेनिया यानी उन्माद की समस्या में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। डिप्रेशन यानी अवसाद की स्थिति में भी इस टैबलेट को दिया जाता है। इसके अलावा बाइपोलर डिसऑर्डर्स में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि बाइपोलर डिसऑर्डर क्या होता है, तो इसमें जो व्यक्ति होता है या कह लें पेशेंट जो होता है, ठीक है, वो ये नहीं समझ पाता है कि उसे कब क्या कैसा व्यवहार करना है। यानी कि जब उसे बाइपोलर डिसऑर्डर की समस्या हो जाती है तो फिर वो अगर जैसे उदास होगा तो बहुत ही ज़्यादा उदास होगा और लंबे समय तक उदास रहेगा, ना किसी से बोलेगा ना कुछ, एकदम चुप रहेगा, एकदम अलग अलग रहेगा, ठीक है। या फिर अगर वो खुश होगा यानी एक्साइट होगा तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा खुश होगा, हंसेगा, ठीक है, तो उसको कंट्रोल नहीं रहता है, ठीक है। तो जिस ऐसी स्थिति को ही हम लोग बाइपोलर डिसऑर्डर बोलते हैं। तो ऐसी स्थिति में भी इस oleanz 10 mg tablet को दिया जाता है। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि सीजोफ्रेनिया और बाइपोलर डिसऑर्डर ऐसी स्थितियां होती हैं जिसमें पेशेंट को या व्यक्ति को ये नहीं पता होता है कि वो कैसा व्यवहार कर रहा है, उसे किस समय क्या चीज़ बोलनी चाहिए, उसे उस समय क्या सोच रखनी चाहिए, ठीक है, और क्या मतलब रियल है और क्या मतलब कि फेक है, वो इस सब में डिफरेंस नहीं कर पाता है। तो ऐसी स्थिति में इस टैबलेट को दिया जाता है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि इसका प्रयोग किस लिए किया जाता है। तो आइए अब हम यहाँ पर इसके कुछ Side Effects के बारे में भी जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो इससे होने वाला पहला साइड इफेक्ट है वो है डिजीनेस यानी चक्कर आना, स्लीपीनेस यानी बहुत ही ज़्यादा नींद आना, ड्राइनेस इन माउथ यानी मुंह का सूखना, वेट गेन होना, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज होना, मसल स्टिफनेस यानी मांसपेशियों में जकड़न होना, झटके लगना, ठीक है। इसके अलावा sudden lowering of BP on standing यानी खड़े होने पर बीपी का अचानक कम हो जाना, ठीक है, या फिर बेचैनी होना, ये सभी इस दवा से होने वाले Side Effects के सिम्टम्स हैं। अगर आपको इनमें से एक भी सिम्टम्स अपने आप में देखने को मिल रहा है या उस पेशेंट में देखने को मिल रहा है तो आप इस दवा को लेना या फिर देना बंद कर दें और तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें, ठीक है। तो आइए अब हम इससे इसके Dose के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यही बोलूँगा कि इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को अपनी स्थिति दिखा लेनी है।
उसके बाद जो आपको डॉक्टर डोज बताएंगे उसी के अनुसार आपको इसे लेना है। कहने का मतलब ये है कि हर एक पेशेंट की उसकी जो बीमारी है, समस्या है, ठीक है, उसकी गंभीरता को देखते हुए डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से ये लिखता है कि आपको दिन में इस टैबलेट को कितनी बार लेनी है और कितने दिनों तक लेनी है और कैसे लेनी है, ठीक है। तो ये आपको आपके डॉक्टर ही अच्छे से बता सकते हैं। तो इसलिए आपको इस टैबलेट को लेने से पहले अपने डॉक्टर से आपको सलाह लेनी होगी, इसका डोज जाना, उसके बाद ही आपको इसको लेना शुरू करना होगा, ठीक है। तो आइए अब हम बात कर लेते हैं Precautions यानी सावधानियों के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ सावधानियां हैं जिनको आपको ध्यान में रखना होगा अगर आप इस टैबलेट का सेवन कर रहे हैं। तो पहली है, अगर आपने शराब पी रखी है तो उस समय आपको इस टैबलेट को नहीं लेना है, या अगर आपने ये टैबलेट ले रखी है तो उस समय आपको शराब नहीं लेना है। ऐसा करने से आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं तो वो इस टैबलेट को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेंगी, उसके बाद ही इसको इस्तेमाल करना शुरू करेंगी, क्योंकि प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान अननेसेसरी दवाइयाँ लेना मना होता है। इसके अलावा इस टैबलेट को लेने के बाद ना तो आपको ड्राइविंग करनी है और ना ही हैवी मशीन्स ऑपरेट करनी है, क्योंकि इससे आपको चक्कर आ सकता है या फिर आपको नींद आ सकती है, ऐसे में आपके साथ दुर्घटना हो सकती है, तो इसलिए ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके अलावा बच्चों को देने से पहले भी आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इसे आपको अपने बच्चों को देना है।